निम्राना पुलिस ने भिवाडी पुलिस अधिक्षक के निर्देश पर दिपावली परपर थाना निम्राना वाज जीला स्पेशल टीम की सजगता एवं प्रभावी गस्थ पर निगराणी डूटी के दोरान दो बदमाश विदेशी पिस्टल वे कार्टूश के साथ उलिस के हत्ते चड़े हैं थाना प्रभावी जीतंदर नावरिया ने बताया कि नाके बंदी के दोरान दो आदतन हार्ड कोर अपरादियों को देर शाम गिरफतार किया गया पकड़े गए दोनों बदमाशों पर हत्या का परियास वर लूट सहित कई मामले दर्ज है आरोपियों ने एक मापूर भहरोड के तसिंग में 28,000 वे कनीना हर्याणा में 35,000 रुबे की लूट करने की वार्दात कबूली साथ ही हर्याण के बाचोद गाओ में हुए मर्डर वर निम्राण के बजरन होटल पर गोली मारकर हत्या के परियास में आरोपिय है वही पुलिस पूस्ताज में आरोपिय की द्वारा दिवाली पर पेट्रोपम मालिक वर दूर डेरी मालिक के अपरहरन की योजना बना रखी थी लेकिन निम्राणा पुलिस की सजक्ता से वार्दास से पेले ही दोनों बदमाज धरे गए आरोपिय द्वारा तीन वर्षपूर दिवाली पर पहरोड वर निम्राणा से दो अलग अलग वेक्तियों का अपहरन कर फिरोती मांगी थी पकड़े गए आरोपि जलालुदिन पुत्र मुन्सिखा जाती लालगीर निमासी महंदरगर सोनू पुत्र रोहती हाश निमासी देवास महंदरगर हनियार को गिरफतार किया है साथ ये मोके से एक बायक भी जब्त की है पुलिस पकड़े गए दोनों बदमाशों को कॉर्ट में पेश कर पुलिस दिमान पर लगी ताकि अन्यवारदातों का खुलासा हो सके आए गए थे इसी करम में पुलिस्ताना निम्राना टीम और बीएस्टी दितिय प्रभारी शरी हर्विलास और उनकी टीम के द्वारा आज कांस्टेबल महेश कुमार डीएस्टी टीम के सदेशे की विशे सूचना पर दो फरारी काट रहे मुल्जिमों को गिरफतार करने में सफलता अपराप्त करिये ये दोनों मुल्जिम हर्याने से यहां फरारी काट रहे थे और फरारी के दोरान इनके दोरा विविन प्रकार के अपराद किये गए हैं जो करीब आदा दर्जन मामलों में वांची चल रहे हैं जिनमें एक मुल्जिम सोनू उर्फ पुत्र रोहिताज ये देवास का रहने वाला है और ये ग्राम बाचोध हरियाना में एक मर्डर पुलिस्ताना निम्राना के एक 307 के मामले में और उसके पश्चातिन के द्वारा एक इमित्र की दुकान पर करीब 28,000 रुपे की लूट की वारदाथ को अंजाम दिया गया है और कणिना में 30,000 रुपे की लूट को अंजाम दिया गया है ये दोनों ही मुल्जिम लंबे समय से निम्रणा शेत्र में फरारी काट रहे थे और इनके द्वारा अन्य वार्दा तो कावी खुलासा किया गया है जो की दीपावली के परुपे हर्याना में एक पेट्रोल बम के माली का अपरण करने की योजना थी और एक बेरी माली के भी अपरण की योजना थी पूरु में भी 2017 में इन आरोपियों के द्वारा पुलिस्थाना शेत्र निम्राना में एक भांग के ठेकेदार का अपरण करके 10 लाख रुपे की फरोती लेकर उसे छोड़ा गया था और इसी प्रकार बहरोड में भी एक अध्यापक का अपरण करके दो लाख रुपे की फरोती लेकर उनके द्वारा इनको छोड़ा गया था आज नाकाबंदी के दोरान इन मुल्यूमों के कबजे से इट्रली निर्मित एक विदेशी पिस्टल और चार जिंदा कार्तुस और मोटरसाइकल के ताले तोड़ने की मास्टर की बरामत की गई है दोनों मुल्यूमों को गिर्फतार किया गया है एक इनके कबजे से मोटरसाइकल बरामत की गई है इनके संबन में प्रकण दर्ज करके अनुसंदान किया जा रहा है कि इनके दोरा और कौन-कौन सी वार्दातों को अंजाम दिया गया है